विपक्ष के हर नेता पर कोई ना कोई केस है प्रतिप्रक्षाला अंदर नायकुल पई ये दोक केस उन्ना दी ED, CPI, Income Tax, सारे के सारे विपक्ष के नेताओं के पीछे पड़े रहते हैं ED, CPI, Income Tax Department लो प्रतिप्रक्ष नायकुल अंदर पई नगुडा केस उन्ना जरगींदी मगर तेलंगाना के चीफ मिनस्टर के खिलाफ कोई केस नहीं है खानी तेलंगाना मुक्यमंत्री केस यार पई बीजेपी वोलो ये केस उन्ना बेट ले दू M.I.M. के नेताओं के खिलाफ कोई केस नहीं है M.I.M. नायकुल पई ये केस उन्ना बेट ले दू सिरफ विपक्ष पर आक्रमन होता है के वलो प्रतिपक्ष नायकुल पई ने केस उन्ना बेट ले दू वो आपके चीफ मिनिस्टर को और MIMM को अपना मानते हैं इसलिए इन लोगों पे कोई भी केस नहीं है ब्रस्टाचार के सब रेकोर्ड तोड़ दिये मगर ED, CBI, Income Tax कोई केस नहीं आज मैं सोनिया जी का भाषन देख रहा था और मैं सोच रहा था जो सोनिया जी कहती हैं वो कर डालती है जो सोनिया जी कहती हैं वो कर डालती है चाहे कुछ भी हो जाए जोरों से नहीं बोलती है मगर एक बार उन्होंने बात कह दी तो फिर वो कर के दिखा देती हैं 2004 में उन्होंने आपसे कहा था कि तेलेंगाना के बारे में कॉंग्रेस पार्टी सोचेगी और एक बार उन्होंने कह दिया तो फिर कर के दिखा दिया और आपका जो सपना था तेलेंगाना स्टेट का सपना जिसके लिए आपने खून पसीना कुर्बानी दी थी उस सपने को सोन्या जी ने आपके साथ मिलकर पूरा किया बियारेस को हम बीजेपी रिष्टेदार समिती कहते है पूरा का पूरा फाइदा चीफ मिनिस्टर के परिवार को मिलता है हमने तेलंगाना को स्टेट होड के फाइदे के लिए नहीं दिया था केसी आर जी के परिवार के फाइदे के लिए नहीं दिया था हमने तेलंगाना को स्टेट होड तेलंगाना के गरीबों के लिए किसानों के लिए माताओं के लिए मजदूरों के लिए दिया था तेलंगाना रास्टाउं में वेर पाट्चे सिंदी तेलंगानलो रैतुल कोसों पेदवारी कोसों बलाईन वरगाल कोसों